हेलो फ्रेंड्स, R.S Tech में आपका स्वागत है। और आज हमने बनाया है एक Mobile_charging_holder, जिसमें आप अपना मोबाइल लगा सकते हैं और उसमें छोटा और बड़ा कोई सा भी आप मोबाइल लगा करके अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मोबाइल चार्ज भी होगा और बच्चों की अप्रोच से दूर भी रहेगा। तो देखिए, हमने यहाँ पे इसको चार्जिंग पे लगा लिया है और मैंने इसको दोनों बोर्ड के बीच में लगाया है। तो इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले एक PVC pipe की शीट लेंगे और शीट आप अपने मोबाइल के अकॉर्डिंग लेंगे। तो मैंने अपने मोबाइल के अकॉर्डिंग एक शीट ली है जिसमें दोनों साइड लगभग इक्वल गैप है। तो हम उसको मार्क कर देते हैं ताकि हमारे मोबाइल की साइज़ का हम स्टैंड बना सकें। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कोई दूसरे मोबाइल भी आ जाते हैं जो या तो इनसे छोटे होते हैं या बड़े होते हैं। तो बड़े मोबाइल को ध्यान में रखते हुए हम इसको थोड़ा मार्जिन एक्स्ट्रा देंगे ताकि कोई दूसरा मोबाइल जो इससे बड़ा है उसको भी हम यहाँ पे लगा सकें। तो हमने यहाँ पे 0.2 सेंटीमीटर की एक्स्ट्रा लाइन खींच ली है जहाँ से हम इसको कट करेंगे ताकि हमारे छोटे और बड़े दोनों तरह के मोबाइल यहाँ पे इजीली आ सकें। तो हम यहाँ PVC pipe की शीट को इजीली कट कर लेते हैं मार्क करके। तो जिसे आप कटर से मार्क करेंगे उसके बाद आप इसको इजीली ब्रेक कर सकते हैं। तो देखिए ये यहाँ पे इजीली ब्रेक हो जाएगी। तो हमने एक्स्ट्रा मार्जिन रखते हुए दोनों साइड से दो पोर्शन कट कर लिए हैं। अब इन्हीं पोर्शंस को हम साइड में चिपका करके इसके एजेस बनाएंगे। तो सुपर ग्लू की हेल्प से हम इसको चिपकाएंगे एकदम 90 के एंगल पे। तो थोड़ा सुपर ग्लू लगा करके इंस्टेंट ग्लू से हम इसको फटाफट चिपका देंगे और ये 3-4 सेकंड में चिपक के हट जाता है। तो देखिए हमने इसको चिपका दिया है और, और ज़्यादा लगा दिया है ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए। अब ऐसे ही हम दूसरी साइड का भी लगाएंगे। तो दूसरी साइड की रेक को लगाने के लिए भी हमने सुपर ग्लू का यूज़ किया है और उसी की हेल्प से हम इसको अच्छे से चिपकाएंगे 90 के एंगल पे। तो दोनों साइड की चिपकाने के बाद एक नीचे वाला जो बेस बनेगा, तो नीचे के लिए भी हमने एक स्ट्रिप ली है PVC pipe की और उसको चिपका दिया है। तो यहाँ पे हमारा मोबाइल का कुछ पोर्शन बनके तैयार है। अब देखिए मैंने इसको थोड़ा स्मूथ कर लिया है और दो अलग-अलग पीस कट करके पहले से रखे हुए हैं ताकि टाइम बचाया जा सके। इनको भी हम यहाँ पे चिपका करके कवर करेंगे ताकि हमारा मोबाइल आगे की तरफ नहीं गिरे। तो सुपर ग्लू लगा करके इनको भी हम अंदर की साइड पे चिपका लेंगे ताकि हमारा मोबाइल आगे की तरफ प्रोटेक्टेड रहे, गिरेगा नहीं। और मैंने इस पर कर्व इसलिए किया है ताकि कोई भी शार्प एज से हमें चोट ना लगे। तो देखिए हमने इसको सुपर ग्लू से अच्छे से चिपका लिया है और इसी तरह हम दूसरे साइड वाले पोर्शन को भी चिपकाएंगे।
तो सुपर ग्लू की हेल्प से हम इस पोर्शन को भी चिपका देंगे। यहाँ पे सुपर ग्लू थोड़ा ज़्यादा हो गया था, उसी की हेल्प से दूसरा वाला भी चिपक जाएगा। तो देखिए ये हमारा स्टैंड लगभग बनके तैयार है। अब हम क्या करेंगे, हमारे मोबाइल को लगा करके इसमें देखेंगे। तो ये हमारा मोबाइल है, इसको हमने लगाया। तो अब यहाँ पे चार्जिंग के लिए पोर्ट बनाना बाकी रह गया। तो हम क्या करेंगे, नीचे वाले पोर्शन को कट कर देंगे ताकि हम यहाँ से इजीली मोबाइल के चार्जर को लगा सकें या मोबाइल को चार्ज लगा करके इसमें रख सकें। तो दोनों साइड से हम इस पोर्शन को कट कर लेंगे और जो भी एजेस निकले हैं उनको क्लीन कर लेंगे, साफ़ कर लेंगे। तो फर्नर की हेल्प से हमने इसको कट कर लिया है और नाइफ़ की हेल्प से हम इसको साफ़ कर देंगे। तो देखिए हमारा यहाँ स्टैंड बनके तैयार है। अब आप इसमें आराम से अपने मोबाइल को चार्जिंग के दौरान लगा सकते हैं या चार्ज करके केबल के साथ इस पर रख सकते हैं। तो यहाँ पे आराम से हर एक साइज़ का मोबाइल इजीली चार्ज हो जाएगा। अब हम इसको चिपकाएंगे तो या तो हम दीवार पे डबल साइड टेप से इसको चिपका सकते हैं या फिर हम इसको वॉल माउंट कर सकते हैं स्क्रू की हेल्प से। तो वॉल माउंट करने के लिए मैं यहाँ पे दो होल करूँगा ताकि इसको परमानेंटली दीवार पर फिक्स किया जा सके। तो देखिए हमने मार्किंग कर ली है ताकि बैलेंस रहे और अच्छे से ये वॉल पे माउंट हो जाए। आप चाहें तो डबल साइड टेप का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन लेते हुए यहाँ पे दो होल कर लिए हैं और अब हम इसको कलर करेंगे ताकि ये थोड़ा अच्छे लुक में आ जाए। तो हमने यहाँ पे स्प्रे पेंट से रेड कलर किया है और ये सूख चुका है। अब हम इसमें हमारा मोबाइल लगाएंगे। तो ये मेरा नॉर्मल साइज़ मोबाइल है, इजीली आ रहा है और आसपास जगह बाकी है। और ये दूसरा इससे बड़ी साइज़ का मोबाइल है, इसको लगाने के बाद भी यहाँ पे थोड़ा स्पेस बाकी रहेगा। तो अब हम इसको वॉल पे लगा लेते हैं, फिक्स कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास दो बोर्ड हैं और मैंने दोनों बोर्ड्स के बीच में लगाया है ताकि मैं किसी भी बोर्ड से हमारी केबल को, मोबाइल को चार्ज पे लगा सकूं। तो दोनों साइड से इजीली अप्रोच रहेगा और बच्चों की पहुंच से ये दूर रहेगा। बच्चे इजीली मोबाइल को छू नहीं सकेंगे चार्जिंग के दौरान, तो वो भी ज़्यादा प्रोटेक्टेड रहेगा। तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।